नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने monkeypox को लेके एक मीटिंग रखी है। मीटिंग क्यों रखी गई, कारण है क्योंकि 12 ऐसे नॉन एंडेमिक देश जहां पर monkeypox नहीं पाया जाता है वहां पर 92 कंफर्म्ड केसेस और 28 सस्पेक्टेड केसेस पाए गए, जिसके बाद विश्व के एक्सपर्ट यहां पर कंसर्न दर्शा रहे हैं कि कहीं ये नया पेंडेमिक तो नहीं है। तो दोस्तों इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि हर वो बीमारी जो कि न्यूज के अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलती है वहां से कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसलिए यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को शुरू करते हैं, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एसआरसी टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको हमें मिल जाती है। तो अब बात करते हैं monkeypox के बारे में। monkeypox एक जूनोटिक बीमारी है जो कि इंसान से जानवरों के अंदर और जानवर से इंसानों के अंदर फैल सकती है। monkeypox नाम कैसे पड़ा, तो 1958 के अंदर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के अंदर monkeypox का पहला केस पाया गया था मंकी के अंदर, इस कारण से नाम इसका monkeypox पड़ा। 1970 के अंदर फिर पहला केस इसका ह्यूमन के अंदर मिला। हालांकि मंकी जो है इसका नेचुरल होस्ट नहीं है, इस बीमारी को कहां से आई है ये बीमारी, नेचुरल होस्ट क्या है वो अभी तक नहीं पता है। हालांकि ये बीमारी कई सारे जानवरों के अंदर पाई जाती है जिसके अंदर monkey, apes, rat, mice, squirrel और रैबिट देखने को मिलते हैं। ये जो monkeypox है, जब हम लोग इसकी बात करते हैं तो ये दो वेरिएंट में है, जिसके अंदर एक कॉन्गो वेरिएंट है जिसे सेंट्रल अफ्रीकन वेरिएंट भी कहा जाता है और दूसरा वेस्टर्न अफ्रीकन वेरिएंट है, जिसके अंदर से जो कॉन्गो वेरिएंट है ये ज्यादा फैलने वाला है और अभी भी हम लोगों को यही फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। जब हम लोग इसी की बात करते हैं तो ये फैलता कैसे है, तो ये जानवर से इंसान में और इंसान से इंसान में फैल सकता है। आप किसी के भी क्लोज कॉन्टेक्ट में हो, चाहे आप जानवर के क्लोज कॉन्टेक्ट में हो जो इन्फेक्टेड है या फिर इंसान के क्लोज कॉन्टेक्ट में हो जो इन्फेक्टेड है, जिसकी वजह से फ्लूइड एक्सचेंज हो रहा है, चाहे वो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट ही क्यों ना हो, जिसकी वजह से ये बीमारी जो है वो फैल सकती है। ठीक है, ये जानवरों से इंसान के अंदर भी फैल सकती है, साथ में इंसान से जानवरों के अंदर भी ये बीमारी जो है वो फैल सकती है। इसी कारण से इस बीमारी को कहा जाता है कि ये जूनोटिक बीमारी है। इसका जो सबसे पहला केस दिखाई दिया था, मैंने बताया 1958 के अंदर मंकी के अंदर था और 1970 के अंदर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के अंदर ही 9 साल के एक बच्चे के अंदर ये रिपोर्ट हुआ था। 1970 के बाद से लगभग 11 अफ्रीकन देशों के अंदर ये monkeypox हम लोगों को दिखाई देता है। ये 11 अफ्रीकन देश आपको इक्वेटर के आसपास वाले रीजन दिखाई देंगे। थोड़ा यहां देखो, अब यहां पर ही ये monkeypox क्यों है, या फिर कहूं कि अधिकतर बीमारी हम लोगों को अफ्रीका के इन रीजन के अंदर क्यों देखने को मिलती है, इसके पीछे कारण है। एक कारण है हेल्थ और दूसरा कारण है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी इसलिए क्योंकि ये इक्वेटर वाला रीजन है। अगर इक्वेटर वाले रीजन को आप महसूस कर सकते हो तो इक्वेटर वाले रीजन ये वो रीजन होते हैं जहां पर बहुत ज्यादा उमस बनती है, साथ में वहां पर बारिश सबसे ज्यादा होती है, बहुत ज्यादा गर्मी होती है, जिसके कारण से ये क्षेत्रों के अंदर वायरस वगैरह बहुत आसानी से फैल पाते हैं। इस कारण से हम लोगों को यहाँ पर ये बीमारी दिखाने को मिलती है। वहीं यहाँ पर दूसरा इशू जो आता है वो डेवलपमेंट का आता है। अगर आप ये क्षेत्र देखोगे तो यहाँ पर हेल्थ को लेके बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, बहुत डेवलपमेंट नहीं है। जैसे आप नाइजीरिया वाले क्षेत्र देखोगे तो यहाँ पर लाइफ एक्सपेक्टेंसी 14 साल की है, जिसके कारण से हम लोगों को क्या दिखाई देता है कि यहाँ पर जो हेल्थ इश्यूज है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट नहीं है, तो छोटी-छोटी बीमारी जो है वो यहाँ पर बड़ी होती हुई दिखाई दे देती है।
इसके अलावा 1996-97 के अंदर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के अंदर हम लोगों को इसका एक आउटब्रेक दिखाई दिया था monkey pox का, जिसके अंदर फैटेलिटी रेशियो बहुत कम था और वैसे भी monkey pox का फैटेलिटी रेशियो 3 से 6% पाया जाता है, बट यहाँ पर अटैक रेट जो है वो monkey pox का बहुत ज्यादा था। 2017 के अंदर नाइजीरिया के अंदर एक बड़ा आउटब्रेक देखने को मिला था, जहां पर सस्पेक्टेड केसेस 500 थे पर कंफर्म्ड केसेस जो थे वो 200 थे। ये तो वो रीजन है जहां पर एंडेमिक रीजन जिनको कह रहा हूं, जहां पर आपको monkey pox जनरली देखने को मिलता है। सवाल ये उठता है कि क्या monkey pox इसके पहले भी किसी और नॉन एंडेमिक देश के अंदर फैला है क्या? तो वो कई बार आप देखोगे, जैसे 2003 के अंदर अमेरिका के अंदर 70 केसेस monkey pox के देखने को मिले, उसके बाद में जुलाई और नवंबर 2021 के अंदर भी monkey pox यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर देखने को मिला। नॉजस इजराइल के अंदर सितंबर 2018 के अंदर monkey pox देखने को मिला, यूनाइटेड किंगडम के अंदर भी सितंबर 2018, दिसंबर 2019, मई 2021 और मई 2022 के अंदर यही monkey pox के केसेस पाए गए। सिंगापुर के अंदर मई 2019 के अंदर ये monkey pox के केसेस जो है वो पाए गए थे। सवाल उठता है कि जब इतनी बार नॉन एंडेमिक देशों के अंदर monkey pox फैला है तो आज फिर इतने कंसर्न क्यों? क्योंकि इस बार monkey pox एक साथ कई सारे नॉन एंडेमिक देशों के अंदर है, लगभग 12 देशों के अंदर फैलता हुआ दिख रहा है और कई बार उन लोगों के अंदर फैल रहा है जिनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री नहीं है। जैसे कि आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया के अंदर Belgium, Canada, France, Germany, Italy, Netherland, Portugal, Spain, Sweden, United Kingdom, United States, ये वो देश है जहां पर अभी monkey pox जो है वो दिखाई दे रहा है, पर ये देश नॉन एंडेमिक देश है। नॉन एंडेमिक देशों के अंदर जिनके अंदर monkey pox है वो ये है। वहीं कई सारे एंडेमिक देश हैं जहां पर नॉर्मल रूप से monkey pox जो है वो दिखाई देता है और वहां पर नंबर आपको ज्यादा भी मिलेगा। अब बात करते हैं monkey pox के सिम्टम की। इसके अंदर आप देखोगे तो आपने कभी देखा होगा किसी को माताजी आ गई ऐसे कहते हैं, या चिकन पॉक्स हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया, ये कभी सुना होगा। इसके अंदर क्या होता है, शरीर के अंदर छोटे छोटे दाने उठाते हैं, ठीक है, उसी तरीके के दाने जो है वो हम लोगों को monkey pox के अंदर दिखाई देते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि जो लिम्फेटिक नोड है वो स्वेल हो जाती है। हालांकि monkey pox के अंदर ये दाने बड़े दिखाई देते हैं, मतलब यहाँ पर जो लिम्फेटिक नोड है वो ज्यादा स्वेल हो रही है। वहीं अगर चिकन पॉक्स वगैरह के अंदर देखोगे तो स्वेलिंग जो होती है वो कम होती है। बट अगर मैं स्मॉल पॉक्स से इसको कंपेयर करता हूं तो स्मॉल पॉक्स खेल 1980 के अंदर ग्लोबली इरेडिकेटेड घोषित कर दिया गया था, पर स्मॉल पॉक्स ज्यादा कंटीजियस था, ज्यादा फैलता था, जिसके अंदर आप देखोगे तो ऐसे मतलब पूरा चेहरा भर जाता था, इतना खतरनाक स्मॉल पॉक्स होता था। इवन स्मॉल पॉक्स को अगर आप देखोगे तो उसके अंदर सरदर्द, बीमारी, थकान होती थी। सिमिलरली monkey pox में भी होती है, पर monkey pox के अंदर इसका जो अमाउंट है वो कम है, मतलब ज्यादा सरदर्द, ज्यादा थकान, ज्यादा बुखार आता था स्मॉल पॉक्स के अंदर, monkey pox के अंदर वो कम है। अब बात करते हैं कि क्या monkey pox के लिए कोई इलाज है, तो monkey pox के लिए कोई स्पेसिफिकली इलाज नहीं है, पर जो स्मॉल पॉक्स की दवाइयां हैं उसे हम लोग monkey pox के अंदर यूज कर सकते हैं, क्योंकि स्मॉल पॉक्स की दवाइयां पिचासी प्रतिशत तक monkey pox के अंदर काम आ सकती हैं।
बट कंसर्न का इशू यह है कि स्मॉल पॉक्स जो है वो 1980 के अंदर ग्लोबली इरेडिकेटेड घोषित कर दिया गया था, जिसके बाद से इसकी बहुत दवाई अवेलेबल नहीं है, जिसके कारण से हम लोग कह सकते हैं कि monkey pox की दवाइयां तो हैं जिसके ऊपर monkeypox के ऊपर वो दवाइयां इफेक्ट भी करेंगी, पर वो नंबर ऑफ दवाइयां जो है वो कम है, उसका सप्लाई जो है वो हम लोगों को कम दिखाई दे रहा है। इतना ही नहीं, ये जो monkey pox है ये एक सेल्फ लिमिटेड बीमारी है, मतलब कई बार आपको दवाई की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, अगर आपको हुई है तो धीरे धीरे करके खुद ही ठीक हो जाएगी दो तीन हफ्तों के अंदर, ठीक है। तो कई बार इसको दवाई की जरूरत नहीं पड़ती है, पर दवाई की जरूरत तब पड़ती है जब सीवियर केसेस होते हैं। वहीं monkeypox के अंदर अभी कोई ग्लोबल सिस्टम अवेलेबल नहीं है अगर monkeypox का आउटब्रेक होता है तो। तो कंसर्न का इशू यही है कि हम लोगों के पास में कोई ग्लोबल सिस्टम नहीं है, ये तेजी से फैल रहा है और कई सारे देशों के अंदर फैल रहा है। और दूसरा कि अभी हम लोग कोविड नाइन्टीन से उभरे हैं, तो ऐसे केस में कोई सी भी बीमारी होती है तो वो अचानक से अब हवा जो है वो बनने लगता है, तो वो हम लोगों को थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। साथ में थोड़ा सा कंसर्न का इशू यह है कि दवाइयां जो है वो इतनी अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो एस आर सी टेन कमेंट करो। प्राइस हाइक जो है वो Unacademy के होने वाले हैं। अगर आप लोग एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करते हो तो आपको डायरेक्ट डिस्काउंट जो है वो अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा अभी बहुत अच्छा ऑफर चल रहा है, जहां पर अगर दो या दो साल से ज्यादा का आप लोग Subscription लेते हो, कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन, तो उसके बाद में अगर आपको दो साल बाद लगता है कि यार जो रिजल्ट आया है वो उतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, तो उसके बाद में आपकी आगे की पढ़ाई Unacademy बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कराएगा। इसके अलावा इस Subscription के अंदर आप लोगों को बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। इस Subscription के अंदर आप क्लास के अंदर अटेंड कर सकते हो लाइव क्लास, जहां पर आप क्लास के अंदर हाथ उठा सकते हो, डाउट पूछ सकते हो, बातचीत कर सकते हो टीचर के साथ में, सब कुछ यहां पर हो सकता है। मतलब ऑनलाइन के अंदर बिल्कुल ऑफलाइन का मजा मिलता है। इतना ही नहीं, यहां पर आपको प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी, साथ में आपको किताबें मिलेंगी, साथ में आपको प्रीलिम्स की प्रैक्टिस बुकलेट मिलेगी, मतलब कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा और बहुत कम दामों के अंदर मिलेगा। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो, अभी ऑफर का फायदा उठाओ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।